जब सुनील गावस्कर ने की भारतीय बॉलिंग की शुरुआत, सुनने में ही कितना अजीब लग रहा है ना, सोचिए देखने में कैसा लगा होगा। लेकिन इंडियन क्रिकेट में इससे भी अजीब चीजें हुई हैं। बल्लेबाजों तक तो फिर भी ठीक था, हमने तो विकेट कीपर्स तक से बॉलिंग की शुरुआत कराई है। बुधि कुंदरन भी हमारे लिए पहला ओवर डाल चुके हैं। यही भारतीय क्रिकेट का, या यूं कहें कि भारतीय क्रिकेट की तेज गेंदबाजी का सच है। तेज गेंदबाजी जिसे कभी भी भारतीय क्रिकेट का अहम अंग नहीं माना गया, क्योंकि हम सॉफ्ट नेचर के शांत, सौम्य और मधुर व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं, जबकि दुनिया के बड़े-बड़े तेज गेंदबाज तो छह फीट लंबे, खून बहाने को बेताब, खतरनाक लोग हुआ करते थे, जिन्हें देखकर ही ऊँट सरक जाए। और हमारी क्रिकेट में लंबे वक्त और तेज गेंदबाजों के अकाल में सोच का भी बहुत बड़ा योगदान रहा था। सत्तर के दशक तक हमारी टीम में सिर्फ एक तेज गेंदबाज होता था और कई बार तो हमने इसके बिना भी काम चला लिया। और इस इकलौते गेंदबाज का काम सिर्फ गेंद को पुराना करना होता था और बाकी का हाल संभालते थे हमारे स्पिनर्स। लेकिन फिर भी ये चलन बदला और अब दो हज़ार इक्कीस में हम कह सकते हैं कि हमारा पेस अटैक दुनिया की किसी भी बैटिंग की धज्जियां उड़ा सकता है। और इस सफर में हमने आपने काफी कुछ देखा है। तो चलिए इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट की शुरुआत से पहले एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं अपनी पेस बॉलिंग के सफर पर। शुरू से शुरू करें तो याद आता है साल उन्नीस सौ बत्तीस। भारतीय क्रिकेट टीम इंटरनेशनल स्टेज पर नई-नई एंट्री मार रही थी। इंग्लैंड के पहले दौरे पर हमें छब्बीस फर्स्ट क्लास और एक टेस्ट मैच खेलना था। ये वो दौर हुआ करता था जब दिन पिच कवर नहीं की जाती थी, जिसकी वजह से स्पिनर्स को ज्यादा मदद नहीं मिलती थी। अपने पहले दौरे पर हम दो तगड़े पेस बॉलर्स के साथ गए, मोहम्मद निसार और Amar Singh. पंजाब के होशियारपुर से आने वाले निसार को फर्रुखाबाद एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता था। छह फीट लंबे और पहलवानी शरीर वाले खिलाड़ी। उस समय गेंद की तेजी मापने का तो कोई पैमाना नहीं था, लेकिन कहा जाता है कि निसार उस दौर में इंग्लिश तेज गेंदबाज हेराल्ड लारवुड से भी तेज गेंदबाजी करते थे। वहीं दूसरी तरफ दूसरे तेज गेंदबाज थे Amar Singh. Amar Singh को वैसे निसार जितना तेज नहीं माना जाता था, लेकिन ये भी अपनी मूवमेंट से खिलाड़ियों को परेशान करते थे। Amar Singh की बॉलिंग इतनी खास थी कि सिर्फ एक फर्स्ट क्लास सीजन के बाद ही उन्हें इंग्लैंड भेज दिया गया था। नेवल कार्डिस ने उनके बारे में अपनी किताब में कहा था, Amar Singh की गेंद पिच पर बाउंस होने के बाद बुलेट शॉट की रफ्तार से आती थी। उन्नीस सौ बत्तीस दौरे पर लॉर्ड्स टेस्ट में भारत की इस ओपनिंग बॉलिंग जोड़ी ने इंग्लैंड को परेशान कर दिया। पहले तीस मिनट में इंग्लैंड के उन्नीस रन पर तीन विकेट हो गए। निसार ने पहले सरक्लिप्स को बोल्ड किया, फिर होम्स को बोल्ड किया।
और फिर वुली भी रन आउट। बड़ी बात यह थी कि पर्सी होम्स और हर्बर्ट सरक्लिफ्स ने 10 दिन पहले ही फर्स्ट क्लास क्रिकेट में 555 रनों की वर्ल्ड रिकॉर्ड ओपनिंग पार्टनरशिप की थी। भारत ये मैच हार गया, लेकिन पहले ही मैच में भारतीय तेज गेंदबाजों ने अपना नाम बना लिया। हमारा प्रदर्शन देख इंग्लिश टीम के कप्तान Douglas Jardine ने कहा था, आने वाले 10 सालों में भारत दुनिया की बेहतरीन टीमों में से एक बन जाएगी। निसार ने भारत के लिए 6 टेस्ट मैचों में 25 विकेट चटकाए, वहीं Amar Singh ने 7 मैचों में 28 विकेट अपने नाम किए। आजादी के बाद निसार पाकिस्तान चले गए और फिर उम्र के चलते क्रिकेट भी छूट गया। अब उनकी उम्र भी इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने के लिए उनके साथ नहीं थी। दूसरी तरफ Amar Singh साल 1940 में निमोनिया के कारण चल बसे। इन दोनों के जाने के बाद भारतीय टीम ने तेज गेंदबाजों के लिए ज्यादा दौड़ भाग नहीं की। सीधी सी सोच वही थी कि शुरुआत में एक तेज गेंदबाज का काम सिर्फ गेंद को पुराना करना है और ये तो कोई भी कर लेगा। लेकिन इस सोच के बीच उन्नीस सौ उनसठ में एंट्री होती है एक दुबले पतले छोटे कद वाले लड़के की, और तमाम दिग्गजों की तरह इस बच्चे की शुरुआत भी मुंबई के शिवाजी पार्क से हुई। बताते हैं कि एक बार मशहूर खेल पत्रकार जी के मेनन वहां से निकल रहे थे, तभी एक गेंद उनके पास से निकली और वो ठिठक कर रुक गए। उन्होंने देखा कि एक छोटा सा बच्चा बॉलिंग कर रहा है और उस बच्चे की बॉलिंग ने मेनन को इतना प्रभावित किया कि वह उसे देखने के लिए बैठ गए। मेनन ने देखा कि टेनिस बॉल से भी वो बच्चा एकदम क्लीन एक्शन के साथ, रफ्तार के साथ गेंदबाजी कर रहा है। और बाद में Ramakant Desai नाम का वो बच्चा इंडिया खेला। उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में वेस्टइंडीज की टीम भारत आई। बॉम्बे में क्रिकेट क्लब ऑफ इंडिया के खिलाफ एक फर्स्ट क्लास मैच होना था। इस मैच के लिए रमाकांत को चुना गया। रणजी ट्रॉफी बिना खेले ही वो टीम के अंदर थे। आते ही रमाकांत ने कमाल कर दिया। उस वक्त के महान बल्लेबाज रोहन कन्हाई को बोल्ड किया और मैच में 4 विकेट निकाले। और इस प्रदर्शन के चलते 19 साल के इस लड़के को टीम में ले लिया गया। वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले, फिर पाकिस्तान के खिलाफ खिलाया और पाकिस्तान के खिलाफ खेलने के साथ ही इस लड़के का नाम हो गया। उस वक्त पाकिस्तान के दिग्गज बल्लेबाज हनीफ मोहम्मद से बड़े-बड़े गेंदबाज डरते थे, लेकिन रमाकांत ने हनीफ की टोपी और प्रतिष्ठा दोनों उछाल दी। फिर आया साल 1960। ब्रेबॉर्न स्टेडियम में रमाकांत ने पहले ओवर में ही हनीफ को 3 बाउंसर मारी। हनीफ की टोपी जमीन पर और वो पिच से दूर। उन्हें कुछ समझ नहीं आया और फिर अगली ही गेंद पर हनीफ स्लिप में कैच थमा बैठे। लेकिन इस इतने काबिल लड़के के साथ वर्कलोड मैनेजमेंट नहीं हो सका। पहले मैच में ही 49 ओवर फेंकने वाले रमाकांत भारत के लिए हर मैच में 25, 30, 35 ओवर फेंका करते थे, क्योंकि टीम के पास दूसरा पेसर ही नहीं होता था। और इसी लोड के चलते सिर्फ 29 की उम्र में उन्होंने क्रिकेट को अलविदा कह दिया। रमाकांत ने भारत के लिए 28 टेस्ट में 74 विकेट निकाले।
इसके बाद भारत कभी बल्लेबाजों से, कभी विकेटकीपर से तो कभी किसी मीडियम पेसर से गेंद पुरानी कराने का काम लेता रहा। हालात यहां तक थे कि साल उन्नीस सौ बासठ-तिरसठ की रणजी ट्रॉफी में खेलने के लिए वेस्टइंडीज से चार तेज गेंदबाज बुलाए गए। इन्हें अलग-अलग टीमों में बांटा गया, जिससे विदेशी दौरों पर हमारे बल्लेबाजों को दिक्कत ना हो। लेकिन किराए के गेंदबाजों से काम नहीं चलने वाला था। हमें अपना तेज गेंदबाज चाहिए था और फिर आया अपना पहला पेस बॉलिंग सुपरस्टार। 1970 में मुंबई का अंडर 19 कैंप, एक टीनेजर लड़का प्रैक्टिस करने के बाद खाने के लिए आया। उसे थोड़ी सी दाल, थोड़ी सी सब्जी और दो चपाती दे दी गई। वो हैरानी से इसे देखने लगा और बोल पड़ा, मुझे और खाना चाहिए, मैं एक फास्ट बॉलर हूं। उस कैंप के मैनेजर के के तारापुर ने जवाब दिया, इंडिया में फास्ट बॉलर्स नहीं होते। लेकिन चंडीगढ़ से ताल्लुक रखने वाले Kapil Dev नाम के इस लड़के ने आगे चलकर तारापुर की इस बात को गलत साबित कर दिया। Kapil Dev सिर्फ एक तेज गेंदबाज नहीं थे, बल्कि एक लाजवाब एथलीट भी थे। उन्हें लेकर यह भी कहा जाता है कि वो इतनी तेज स्प्रिंटिंग करते थे कि दौड़ते हुए किसी के पास से निकल जाएं और उसे पता भी ना चले। Kapil Dev भारत के पहले नेचुरल फास्ट बॉलर माने जाते हैं। उन्होंने देश को कई बार अपनी गेंदबाजी से जीत दिलाई। 16 सालों में उन्होंने कभी भी फिटनेस या इंजरी की वजह से कोई मैच मिस नहीं किया। उन्होंने कुल 434 टेस्ट विकेट निकाले और आज भी सबसे अधिक विकेट चटकाने वाले भारतीय तेज गेंदबाज हैं। Kapil Dev के भारतीय क्रिकेट में आने का असर ये हुआ कि अब देश तेज गेंदबाजों की तरफ देखने लगा। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान, वेस्टइंडीज, ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों की तरह ही हम भी अपने देश में तेज गेंदबाजों को पैदा कर सकते हैं। दशकों से एक आध तेज गेंदबाज के साथ आगे बढ़ रहे भारत ने जल्दी ही ये तय किया कि हालात बदलने हैं। साल उन्नीस सौ सतासी में चेन्नई में MRF Pace Foundation की पहली अकेडमी खोली गई। एमआरएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर रवि मामिन ने उस वक्त दुनिया के सबसे सफल तेज गेंदबाज डेनिस लिली को इस काम की जिम्मेदारी सौंपी। उन्नीस सौ सतासी में जब एमआरएफ ने अपना पहला सिलेक्शन कैंप लगाया तो उसमें सचिन तेंदुलकर और सौरव गांगुली भी पहुंचे थे और हमारी किस्मत देखी कि दोनों ही रिजेक्ट हो गए। लेकिन जिन खिलाड़ियों को चुना गया उनमें से कुछ अब देश के लिए क्रिकेट में तेज गेंदबाजी का इतिहास बदलने वाले थे। MRF Pace Foundation के खुलने के दो साल बाद ही उन्नीस सौ नवासी में विवेक राजदान को पाकिस्तान दौरे की टीम में चुना गया। लेकिन यहां से निकलकर भारतीय तेज गेंदबाजी का पहला बड़ा नाम बने Javagal Srinath. मैसूर के श्रीनाथ MRF Pace Foundation से निकले और उन्हें इंग्लैंड दौरे की तैयारी के लिए बतौर नेट गेंदबाज बुलाया गया। टीम के मैनेजर बिशन सिंह बेदी ने श्रीनाथ की तरफ बॉल फेंकी और कहा, मुंडे बॉल करेगा। श्रीनाथ ने तुरंत हाँ कर दी। उधर नेट्स में ग्लव्स पहनकर Dilip Vengsarkar तैयार हो गए थे। वेंगसरकर तैयार हुए और श्रीनाथ ने आते ही बाउंसर दे मारी।
गेंद सीधे वेंगसरकर के बल्ले के हैंडल पर लगी और बल्ला हाथ से छूट गया। पहली बार नेट्स में कोई गेंदबाज इस रफ्तार से गेंदबाजी कर रहा था और राय ने कहा, बाउंसर मत डालना, इसकी जगह चाहे कुछ भी डाल। श्रीनाथ ने सीनियर का मान रखा और बाउंसर नहीं मारी, लेकिन अगली गेंद सीधे वेंगसरकर के टखने पर, यानी यॉर्कर। बस इसी पल के बाद श्रीनाथ की Team Indiia में एंट्री हो गई। Kapil Dev के रहते हुए उन्हें ज्यादा मैचों में खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन कपिल के संन्यास के बाद श्रीनाथ भारत की बॉलिंग लाइनअप के प्रमुख गेंदबाज बन गए। श्रीनाथ की खासियत थी कि वो एक ओवर में दो गेंदें 140-145 पर जरूर फेंकते थे। उस समय श्रीनाथ को Mohammad Nissar के बाद भारत का सबसे तेज गेंदबाज माना जाता था। 1999 के वर्ल्ड कप तक हर गेंद की स्पीड मापने के लिए स्पीड गन्स आ चुकी थी और इस वक्त तक श्रीनाथ अपने कंधे का ऑपरेशन भी करा चुके थे, लेकिन फिर भी वो इस विश्व कप में शोएब अख्तर के बाद सबसे तेज गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज रहे। श्रीनाथ ने 2003 विश्व कप के बाद क्रिकेट को अलविदा कहा। जाने से पहले उन्होंने देश के लिए 4 विश्व कप खेले और 236 टेस्ट जबकि 315 वनडे विकेट चटकाए। Javagal Srinath के रहते हुए ही भारतीय क्रिकेट टीम ने चैंपियंस ट्रॉफी में औरंगाबाद के श्रीरामपुर से आने वाले एक लड़के को आजमाया। इस लड़के ने उस चैंपियंस ट्रॉफी में ऑस्ट्रेलिया, केन्या और साउथ अफ्रीकी टीम के ऐसे डंडे उड़ाए कि उसकी एक अलग पहचान बन गई। Zaheer Khan नाम के इस लड़के की शुरुआत भी MRF Pace Foundation से हुई थी। एक स्कूल टीचर मां और फोटोग्राफर पिता के घर में जन्मे Zaheer Khan 17 साल की उम्र में MRF Pace Foundation पहुंच गए। उनके कोच सुधीर नायक उन्हें डेनिस लिली के पास लेकर गए और लिली ने उनकी बॉलिंग देखते ही कह दिया, ये हमारा नंबर 1 बॉलर है, हम इस पर पूरा ध्यान देंगे। बीच में ज़हीर Team Indiia में अंदर बाहर होते रहे क्योंकि उनका शरीर साथ नहीं दे रहा था, वो फिटनेस से परेशान थे। लेकिन 2006 में इंग्लैंड की वर्सेस्टर काउंटी से लौटने के बाद वो भारत के बेहतरीन गेंदबाज बन गए। 2007 में वो भारत के प्रमुख खिलाड़ी रहे। उनकी वजह से ही हमने इंग्लैंड को 21 साल बाद हराया। 2010-2011 में जब भारतीय टीम वर्ल्ड में नंबर 1 टीम बनी तो Zaheer Khan का उसमें भी अहम योगदान रहा। 2011 क्रिकेट विश्व कप में देश की जीत में वो देश के सबसे बड़े गेंदबाज रहे। Zaheer Khan ने भारत के लिए 311 टेस्ट विकेट और दो सौ बयासी वनडे विकेट निकाले हैं। इन तेज गेंदबाजों के अलावा MRF Pace Foundation से भारत के लिए कुल 21 तेज गेंदबाज खेले हैं, जिनमें Venkatesh Prasad, Irfan Pathan जैसे बड़े नाम शामिल हैं। 25 सालों तक एमआरएफ का कामकाज संभालने के बाद 2012 में डेनिस लिली ने संन्यास का ऐलान कर दिया। उनके जाने के बाद से Glenn McGrath MRF Pace Foundation की बागडोर संभाल रहे हैं।
बुमराह, ईशांत, शमी, सिराज। आज हमने भारतीय टीम में तेज गेंदबाजी के सफर को जाना, लेकिन आज एक ऐसा दौर आया है जब हम एक या दो नहीं चार चार तेज गेंदबाजों के साथ मैदान पर उतर रहे हैं। ये कहानी भी सिर्फ चार गेंदबाजों तक सीमित नहीं है, बल्कि हमारे पास बैकअप और बेंच पर ऐसे गेंदबाज हैं जो इनकी जगह भरने में पूरी तरह सक्षम हैं। इंग्लैंड के लॉर्ड्स की जीत के बाद भारतीय पेस अटैक को भारत का अब तक का सर्वश्रेष्ठ पेस अटैक कहा जा रहा है। ये बात सही भी है। 1932 से नवासी सालों के क्रिकेट इतिहास में भारत कभी भी एक साथ इतने pacers को लेकर नहीं खेला, वो भी ऐसे pacers जो सामने वाली टीम को 60 ओवर्स के अंदर ढेर करने का दम रखते हों। आज हमारे पास ईशांत शर्मा जैसा तेज गेंदबाज है जिसने 100 से ज्यादा टेस्ट और 300 से ज्यादा विकेट चटकाए हैं। जसप्रीत बुमराह जैसा तेज गेंदबाज है जो आईसीसी की टॉप 10 रैंकिंग में खड़ा है। मोहम्मद शमी जैसा अटैकिंग गेंदबाज है जो महज तिरपन मैचों में 200 विकेट के करीब है। वहीं मोहम्मद सिराज जैसा पेस बॉलर है जिसने ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में भारत की जीत में अहम योगदान दिया है। इसलिए आज ये बात कही जा सकती है कि भारत विश्व क्रिकेट में सिर्फ अपनी बल्लेबाजी के लिए ही नहीं, अपनी तेज गेंदबाजी के लिए भी पहचाना जाता है। आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई है हमारे साथी विपिन ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।